चैप्टर नमबर टैन सेवन स्टान्डर्ड में चैप्टर नमबर टैन जो हमारे सेम टू का लास्ट चैप्टर है अंदाज अपना अपना तो फ्रेंड्स अंदाज अपना अपना यानि किसी भी विशय के सम्बन्द में तर्क पूर्ण शोचना या चिंतन करना, मनन करना, करते हुए अपनी बाद को प्रकट करतना तार्किक चिंतन कहलाता है यानि कि आज हम एक प्रसन सुनेगे, उसके बाद आपको एक प्रसन पुछा जाएगा हमें ध्यान से सुनेए और दिमाग का उप्योग कीजिए आईए दिमाग दोड सुरू करते हैं दिमाग दोड बावेश भाई वकील है, वह अपनी पतनी लीना और पुत्र व्रज के साथ सूरत में रहते है छोटा परिवाश शुक का आदार होता है, उनका जीवन भी खुशाल था एक बार दिपावले की चुटियों में वे तीनों अमबाजी गए, चार दिन बाद वापस आकर देखा तो चौक गए उन्होंने देखा कि गर के बहार जो बगीचा है उसके पेड़ पदे के कई फूल पट्टे जड़ गए है गर के अंदर आकर देखा तो पूरा कमरा दूल से खराब हो गया है दीवार पर की लीना और रज की तस्वीर अभी नीचे गीर गई थी और तूट गई थी तो नन्ने मुन्ने बच्चो बताओ ऐसा क्या होगा हुआ होगा वे समझ नहीं पाए आप बड़े अकलमंद है आप ही अमें बवने बताईए कि ऐसा क्या हुआ होगा तो फ्रेंड्स आप सोचिए कि ऐसा क्या हुआ होगा फिर दूसरी एक कहानी बताते है परेस्पाई किसान है उनकी पत्नी हीरल बहुन नर्स है एक दिन सुबसुब हीरल बनने पानी के नल के भीचे जल्द बाजी में एक मटका रखा बाद में नल चालू किया और रसोई घर में चाय बनाने चली गई चाय बनाने के बाद जब वापस आकर देखा तो मटका खाली था उसने पानी नहीं था हीरल बहन अपने आप पर हसने लगी तो फ्रेंड्स मेरे समधदर दोस्त अब आप ही बताई है कि ऐसा क्या हुआ होगा कि मटके में पानी नहीं बरा उसके बाद दूसरे सेजल दो गंबले लाई उनमें तुलसी के पोदे थे दोनों पोदे लंबाई चोड़ाई और उंचाई में एक समान ही थे एक मईने के बाद दूसरे गंबले का पोदा बड़ा हो गया जितना एक महिने पहले था बड़ा हो गया जबकि एक पहले गंबले का पोदा अब भी इतना ही था जितना एक महिने पहले मेरे बोले बेजांबाज दोस्तो ऐसा क्या हुआ होगा आप ही बताईए कि एक पोदा बड़ गया और दूसरा पोड़ा जैसा था वैसा ही है क्यूं ऐसा हुआ तो आप सोच कर हमें जवाब दिजिए तरकी लगाम कलपना के घोड़े आप साइकल पर स्कूल जा रहे है यानि कि ये आपको सूच कर बताना है आप साइकल पर स्कूल जा रहे है रास्ते में देखा तो एक आदमी हाथ हिला कर आपको रुखने का इसारा कर रहा था आप रुखे उसने कहा कि बगल वाले गाओं में मेरा जाना जरूरी है आपने उस आदमी को साइकल पर बिठाया और पास वाले गाओं तक पहुंच जाया वहाँ जाकर आपको पता चला कि वहाँ एक जादूगर का कारेकरम होने वाला है और वह आदमी उसका सहायक है उस आदमी ने आपको जादू के खेल देखने का अनुरोध किया पर पाट साला पॉंटने में देरी होग जाएगी यहाँ सोचकर आपने मना कर दिया उस आदमी ने सारी बात जादूगर को बताई जादूगर ने खुस होकर आपको एक करामती चसमे दिये और कहा कि इसे पहनने से तुम सबको देख पाओगे और कुछ भी कर पाओगे जादूगर ने खुस होकर आपको एक करामती चसमे दे दिये तुमें कोई देख नहीं पाएगा इसका असर एक खपते तक रहेगा आप चसमे लेकर वापस अपने गाओं की पाड़साला में आए वहां से गर गए दूसरे रोज नहा दोकर आईने के सामने अपने चसमे पहने आईने में देखा तो सचमुच आप गायब हो चुके थे अब फ्रेंड्स बताइए कि आप कहां कहां जाएगे और क्या क्या करेगे उसके बाद है पूरे दिन की पढ़ाई और खेल कोट के बाद रात को आपकी आँख लग गई नींद में आपने एक शपना देखा आप गुमते गुमते बहुत दूर निकल गए आप नदी पहाड के अद्बूत संदर्य में लिन हो गए है आपको पता भी न चलना और आप चलते चलते जंगल में पहुँच गए यकाया आपके सामने एक शेर आ गया सेर को देख कर आपको होश आया आप घबरा गए मारे डर के मारे आख बंद कर दी आपने इस्वर को याद किया और कहां कास मेरे पास पंची की तरह पंख होते तो तभी चमतकार हुआ और आपके हाथ की जग़ पंख उग जाए आप उड़कर वापस गर आए आप बड़े खूस दे जान भी बची और पंख भी मिल गए सपना तूटा आपने नीन से आँख खोली आपने पाया कि आपको हकीकत में हाथों की जग़ पंख मिल गए मेरे परिंदे दोस्त अब बताए कि आप कहा कहा जाएगे और क्या क्या करेंगे फ्रेंड्स ये आपको सोच कर आपको आंसर लिखना है कि अगर आपको पंख मिले तो आप कहा कहा उड़कर जाओगे क्या क्या फाइदा उठाओगे आपको पंख मिले तो ये आपको अपनी आप से लिखना है अपनी सोच से लिखना है और उसके आगे के जो प्वेशन था के चस्मा के आपको ऐसे चमतकारी चस्मे मिले तो आप क्या करोगे तो वो भी आपको अपनी बुद्धी से आपकी बुद्धी और तरक से आपको लिखना है के ऐसे चमतकारी चस्में आपको भी मिल जाए तो आप क्या करोगे है ना तो ये दोनों प्रश्ण आपको अपनी तरह से सुल जाने हैं और लिखना है कि मेरे अगर ऐसे चस्में मिल जाए तो मैं ये करूंगा हा ना उसके बाद है इस पार अपनी मजेदार और अनोखी कसोटी होने वाली है ए एक बड़ा जहाज आपको निर्जन दीब पर ले जाना है एक बड़ा जहाज आपको निर्जन दीब पर ले जाना है वहां केवल मिटी, कंकर, पत्थर, पहाड और समुदरी पानी है मेरे बुद्धी मान दोस्त वहाँ एक हफ़ते तक सुख चैन से रहने के लिए आप अपने साथ क्या क्या ले जाएगे सुची बनाईए तो फ्रेंड्स इस तरह हमने आपको ऐसे सोच विचार वाले प्रश्ण दिये हैं जो आपको अपनी तरह से सुलजाना है और इसे सुलजाने भी भी आपको बहुत मजाएगी इसके सुलजाव मैंने वर्क बुक की पिडियेप में बताए है तो आप अच्छी तरह से पढ़िए और लिखिए इसकी नौट बुक में आपको मैंने एक पेज दिया है वो ही लिखना है और बाकी सब कुछ आपको वर्क बुक में ही लिखना है और कहीं नौट बुक में लिखना नहीं है तो बाई स्टूडंट